हालो फ्रेंट्स वेल्कम टो वर चैनल फ्यूचर टीचर आज हम जन्वरी 2021 का पेपर देखेंगे नेपाली लैंग्वेज का तो इसमें फॉस्ट क्वेश्चन देखते हैं ये एक पध्यांच दे रखा है तो आप क्वेश्चन देख लेगे हैं परचान थी हरूले भाषा एक का रूपमा नेपाली चैन गरेक शन भने अनुह रूले पार्थ पार्थ प्रश्ण 91-120 का प्रश्ण हरू को उत्तर दिनू पच्छेंट तो इसमें प्रश्ण देखते हैं 91-विध्यालवयमा सिक्षा समगरी का रूपमा लोकसाहित्यक यो प्रयोग गण कडू कुन पूर्व तैयारी अवश्यक छो तो इसका सही उत्तर होगा 2-विध्यालविध्यक संगलन गणू Q.92 लोकसाहित्य के हो? लोकसाहित्य श्रवन काव्य हो? श्रवन काव्य हो Q.93 लोकसाहित्य के हो? लोकसाहित्य को संगल कनमा महत्वपूर्ण एवटा पच्छ कुन हो? तो छेत्रकारिया Q.94 पहेली भनाले के बुझिन तो मीत गाउदे गलो गोलो घुमेर साथी लाई समाई थुनामा पड़ने किसिम कमो खेल Q.95 तलका मध्य कून चाही सिक्षको एवटा मध्यम होई Q.96 प्रश्ण नाइटिसिक्स लुक साहेत्य को प्रयोग गर्धे माही सहरू माच कुने संदेश पुझनिया एवटा माध्य कून हो? तो श्राव्य द्रश्य माध्यम प्रश्ण 97 निरक्षर को विप्रार्थी शब्द कून हो निरक्षर न विप्रार्थी शब्द चर उप्तर नमबर दुई 98 प्रश्ण ताल का मध्य कून कत्थ उप्युक्त छो? तो अप्शन नमबर थर्ड आनंद का साथे लोग कथाले प्रभावकारी ढंट मां बालक बालिकार रुलाई सिक्षा प्रदान गर्च प्रश्ण 99 निद्री भानों के के हो तो नानी हरुन सतूदा गईने एक प्रकार को गीत प्रश्ण निर्देश देगो कविता पढ़ेर तल भाई का प्रश्ण हरु प्रश्ण सोस एकस पाँच का उप्युक्त उत्तर चिनहित गणु होस तो सववा प्रश्ण कवितामा मोरीको महपदावली कुन कुराको द्रुष्टकंता का लागी एउचको आईको छ तो एताको प्रश्ण 101 कालेको व्रक्ष हांगो तथा निहूरीने गुणु व्यक्ति तले किस्तो चरित्र भुझाउण तो बिनई प्रश्ण 102 सीत कालमा कोई लिको सववाव कस्तो माई भाई को छुन शान्त प्रश्ण 103 उपकारी को विपरार्थक शब्द कून हो तो अपकारी प्रश्ण 104 प्रश्ण 104 मुर्ख शब्द बाट मुखाई बच्छिन मने तया शब्द को रूप परिवर्थन हुने प्रक्रिया कून हो तो विशेश विशेशन वाट नाम फिर उप्युक्त कविताले कून किस्म को सिक्षा बास अंदेश देखो छो तो नैतिक प्रश्ण 6 उप्युक्त विपकल्प को चयन गरी तल भनेई का स्प्रक्ष्ण हरू को उत्तर दीनू होस प्रश्ण 104 व्याकरन सिकाउन का लाकी निमलेखित मध्य कून चाही प्रभावकारी तरीका हो तो नियम हरू पतो लगाउने परिवेश सर्जना गरेर व्याकरन सिखाउनू प्रश्ण 107 सामाजिक अंतर खिडिया को अवधार्ना कासित संबद्धित छो तो भौतसकी प्रश्ण 108 निमलेखित मध्य कून चाही कूराले नानी हरू लाई भाषा आर्जन गर्न सहयोग पनुछाउ पुन्य उच तो अरू नानू हरू सित खेलू खेलू प्रश्ण 109 प्रश्ण 110 एउटा पार्ट पठन का लागी निमलेखित मध्य कून आंते महतुपूर्ण रहचन तो एकसो प्रश्ण लाउत्तर निमलेखित पाठ्यों अर्थ बुजनू 111 निमलेखित मध्य कून चाही भाशा सिक्षणों उद्देश होईन तो प्रत्न का साथ विचार हरू को अभिव्यक्ती प्रश्ण 112 ध्वनिगत सचेत ता कून कुरासित अत्यदिक सह सम्बंधित छो तो प्ठने योगता प्रश्ण 113 नोम चोंपस की अनुसार नानी हरूमा भाशा डैश को जनम जात छमता रहचन तो अधिग्रहन प्रश्ण 114 भाशा कोशल कस्री सिकाउनू परदर्च तो एकाकरत ढंडगमा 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 प्रश्ण 115 प्रश्ण 115 सिक्षक सिकारूह रुलाई कोण आही रड़ भर्न प्रेरित गर्चीन उनिके ग्राही रेह की छन सही उत्तर रोम्र शित मोटर कोशल को विशकास गणे कार्या प्रश्ण 116 काथ्य भाषा कोशल को विशकास गण तलक्य मध्य कूण अभ्यासली अधिकत अत्यधिक सहयोग पुन्या छो तो पाठ्य पुस्त को एउटा अध्याय सिक्षक लाई पाच्छा हुए समूह माँ पठनू प्रश्ण 117 कक्षा तीन की सिक्षक विद्यार्थिह रुलाई अध्याय माँ भय अनुसार उप्युक्त क्रम मिलाई ये कथा लाई संख्या सक्खय बधगण लगाउचिन वस यसकिरिया कलापले केम सहयोग पुज्य छ तो बौध गम्य निमेश प्रश्ण 118 कक्षा दुई का सिक्षक कले कक्षामा भय का चिन विज हरुमा लेबल लगाउचिन यसले विद्यार्थिह रुलाई लिखित शब्द रो वास्तविक चीज विज का माज संबंद स्थापित गर्ण सहयोग पुज्याच यस किसी मका कार्यले विद्यार्थिह रुमा कुण कुराल को विकास गण पणी सहयोग गच्छन सहयोत्तर तीन शब्द भंडार प्रश्ण 119 कुणे नानी को भाष्या प्रवीन ताको मुल्यांकन गण ई मध्य कुण चाही थोरे प्रवावकारी हुच्छ तो दुई कथा लेखन कथा लेखन सेकेंड ओप्शिन 120 प्रश्ण 120 विद्यार्थिह रुमा भाषा च्छमता को विकास गण निमलिखित मध्य कुण चाही प्रश्ण सर्वादी गुप्योगी हो तो तिमी यानी तिमरी आमका बिच भाई को कुराकानी लेख प्रश्ण 121 निर्देश पढ़ते हैं परिक्षार्थी हरुले भाषा दुई का रुपा मा नेपाली चैन गरे का चन भले हनूरुले पाठ पाच प्रश्ण 121 टू 150 का प्रश्ण हरु को उत्तर दिनू पच्छेन तो भाषा फिफ्ट नेपाली के उत्तर देखते हैं 121 एक गध्यांश दे रखा है निर्देश देखते हैं दाई को अनुचे पड़े तल भाई का प्रश्ण हरु क्रिश्ण वीरलाईक मा निक्के बाटो छून भटे घमंड थियो यस वाक्यमा प्रयुक्त विश्येशन कून अवस्था मा को छ तो तुल्नात्मक प्रश्ण 122 क्रिश्ण वीरहरिभज्त कून कास्मीको वाहमा यात्रा गरीहके थी तो बस डिगमा बस गाडिमा प्रश्ण 123 अनुछेद मा बाबुजी भनेर कसलाई संबोधन गारीको छ तो यात्रा गारीक सब सबेलाई फिर 124 मिजाज खुश हो जाएगा भानेको की हो तो खायरहन मा लागच प्रश्ण 125 भाठन छो कून किसी मको क्रिया पद हो तो प्रेड नार्थक प्रश्ण 126 क्रिश्ण भीरले हरी भक्त लाई याल पाठ देखाई को ठाव कस्तो हो तो समतल को विस्तारित बाजो पाठ Q127 आकरसित को विप्रार्थक शब्द कून हो तो इस परशित Q128 उप्युक्त कथासमा कती जना पात्र को उल्लेक भाई को छो तो दुईजन प्रश्ण 129 तो 135 को उप्युक्त उत्तर चिनहीद गुण होस Q128 पठेर तल भाई का प्रश्ण हरू Q129 कुने विशे बाईरे चल चल चित्रले मानी सलाई कुन कसीमको सूचना तथा ज्यान प्रदान गर्च Q139 तो वैभारिक, सिक्षा, सिक्षा और राजनितिक Q139 सू गमतासित कीन वर्ग को पद हो Q139 प्रश्ण 131 सैक्षिक चित्रहरू को निर्मन मा Q139 सरकाले प्रचाहन दिनु कुन आवस्यक छो Q139 तो विध्याले को सिक्षा भंधास यो सहज साध्य भाईकाले Q139 तल का मध्य कून चाही अध्याय पद हो तो सूचना युक्त 134 133 सूचना युक्त 133 अनुछेद बाट कीन कौन काथ्य प्राप्त गण सकीच तो चलचरी समाज सुधार का निम्न निम्मिती उप्योगी हुन सकच 134 निर्मूल शब्त को निर्मान संदी क्रियाद्वारा भाय को छ भने तत्सै को विग्र कस्त हुन तो निरामूल निराधन मूल प्रश्ण 135 अनुछेद माँ चलचित्र को उप्योग ता लाई कून रूप माँ हरिकेशोट छो तो सिख्षा प्रचार प्रशाद गणने माध्यम। 136 निर्देश उप्योग्त विकल्पो चयन गरी तल भाने का प्रश्ण हरुको उत्तर दिनू होस। 136 नानी को भाषा अधिग्रहन का लागी तल का मध्यकून चाहिले महत्वपूर्ण भूमी का खेलच। तो सिख्षक 137 व्याक्रन का नियम हरु कंठस्त गणुकून चाही पद धातिको बीजकोश हो। तो व्याक्रन रन्यवाद पद धती 138 कून भाषा सीखदा निम लेखित मध्यकून चाही महत्वपूर्ण छेन तो प्रेर्णा 139 एक जन सिख्षका रूपमा नानुहरुलाई लेखन सिखाउदा तपाई के गुण हुणू तो सही उत्तर नानुहरुलाई भाषका वन हरु लेखन लगाउनू 140 विध्यार्थी हरुका लागी अध्यान अध्यायेपन सामग्री टी अलेम कोचयन गर्ण निम लिखित कून चाही भूंदा महत्वपूर्ण रहच तो सही उत्तर यो प्रसांसरिंग हनू पर्च आणी संगटित रूप मा प्रयोग यसको हनू पर्च 141 कक्षा दुई मा का केही विध्यार्थी रुलाई केही स्वामिन निम हरुको उच्चारन गण गहु पच विध्यार्थी हरुको यसकठिनाई को सामधान गर्ण तालका मध्य कून निती सर्वाधिक प्रभावकारी रहंच सही उत्तर दुई सिक्षा काले लगुत्तम युगम क्रिया जस्ते अनत्यानू प्रास युक्त शब्द हरुको प्रयोग गणू पर्च आनी शब्दे सब्द का स्वाबीन को रचनागर्ण अती तिन लाई चिन लगाउनू पर्च 142 142 व्याकरण का नियम हरुलाई केंद्रमार आखेर तत्य समा अधेता आधारित धर्रे उधारन प्रस्तुत गर्णे सिक्षन पधतिलाई के बच्चिन तो आगनात्म पध धत्ती प्रश्न 143 सिका रुह धरूले कसरी भाषा अर्जन गर्छन तो तायस बासका भातहरुको संस्क्रती बारे जानेर प्रश्न 144 निमलिखित मध्य कून चाही उद्धम उद्तम मोटर कौशल विकास को दुस्तान्त हो तो पठनू 145 सिक्षक काले सोधे का निमलिखित मध्य कून चाही प्रश्न ले कूने गक्षमा वहु भाषिक तलाई प्रवर्धी गर्च तो तीमी कहां पालतू जान्वर छ प्रश्न 146 सान गक्षमा अत्यांतनू प्रास को प्रयोग गर्च उन पार्च किन भीने किन भीने तो यसले विद्यार्थी रुलाई यच भास को व्याकरन की सिक्क कन सहयोग गर्च प्रश्न 147 सिक्षक अक्षमा करिया कलापे गराउने निधो गर्चीन उनी केही गाउन प्रश्नहर्णु सुन लगाई रे विध्यार्थी रुपा, रूची, जगाउन र परिचर्चा गराउन कलाँजी केही निथि गल मन्थन कार्ययोजना बनाउचीन इ तैयारी केक लागी हुन 148 भाशक अक्षा मा पोस्टर हरू को प्रयोग बारे तल का मध्य कून सही होन तो बसले नानी हरू लाई चित्र हने हेने आउसर दिंच रश्न 149 अभ्यूदय इमर्जेंट साक्षर अवस्थामा के पनी लेखन अंतरगत पदर्च तो शब्द हरू लेखनू रश्न 150 विद्यार्थी हरू का भाशा प्रयोग को मुल्यांकना लागी निमलिखीत मध्य कून चाही सर्वादिक सर्महत्वपूर्ण राहंच तो पॉट्फोलियो ये थे हमारे जन्वरी 2021 के प्रीवियस एर के क्वेश्चन्स निपाली लैंग्विज का अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स पूर वाचिंग